Hello everyone, good morning all of you, welcome to our free knowledge. दोस्तों आज 21 मार्च है और आज के इस वीडियो में हम 21 मार्च से रिलेटेड करंट अफेयर्स के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो चलो आज का जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं विदाउट डिले। तो आज का थॉट ऑफ द डे क्या है? हमारा भविष्य हमारे वर्तमान पर निर्भर करता है। हमारा भविष्य हमारे वर्तमान पर निर्भर करता है, निर्भर होता है, इसलिए अपने लक्ष्य पर काम करो। So guys I think you will understand. हमको लाइफ में अगर अचीव करना है भी कोई भी चीज़ तो उसके लिए टारगेट होना ज़रूरी है। उसलिए मैं इधर नीचे गोल नाम के लिखा हूँ, उसलिए है कि अगर विथआउट गोल हम एक स्टेप भी लेना बेकार है, क्योंकि एक बंदा अगर पढ़ रहा है तो उसका एम होना चाहिए कि मैं RRB क्लियर करूँगा, NTPC करूँगा, defence exam, anything else. So goal मतलब विथआउट डिटर्मिनेशन बाकी सब क्या है बेकार है, ठीक है। तो चलो आज का सबसे पहला प्यारा सा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Who has been appointed as the Director General of CRPF? Director General of CRPF कौन है? अभी न्यूली अपॉइंटमेंट हुए है, वो है कुलदीप सिंह, ठीक है। Answer is option A, Kuldeep Singh has been appointed as the Director General of CRPF. Director General में the highest rank of CRPF, governing body जो होते हैं सीआरपीएफ का, ठीक है। कुलदीप सिंह कौन है? 1986 के आईपीएस अफसर थे, आईपीएस अफसर थे, ठीक है। और तो ये हो गया कुलदीप सिंह सीआरपीएफ के डीजी। उसके नीचे जो ऑप्शन है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं M A Ganapati. M A Ganapati कौन है? अभी न्यूली अपॉइंटेड ये भी है, जो कि एनएसजी के डीजी बनाया गया। एनएसजी क्या है? नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। इसका डीजी डायरेक्टर जनरल कौन है? M A Ganapati. तो ऑप्शन सी क्या है? S S Deswal. S S Deswal किसके है? ITBP, Indo Tibet border police force, उसका हो गए। और राकेश अस्थाना, राकेश अस्थाना किसके है? बीएसएफ के, ठीक है। चारों के चारों डिस्कस कर लिया आपको। तो अभी जो फर्स्ट आंसर था वो है कुलदीप सिंह। तो सीआरपीएफ के ऊपर डिस्कस करते हैं। सीआरपीएफ का एस्टेब्लिशमेंट डे कब है? 27 जुलाई 1939, ठीक है ये। और उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। इसका मोटो क्या है? Service and loyalty, service and loyalty, ठीक है। और आपको पता होगा सीआरपीएफ में female also, female entry also allowed उसमें, ठीक है। और फीमेल एंट्री तो अलाउड था, अभी क्या हो गया? फीमेल कमांडो आल्सो, ठीक है। तो उसका नाम क्या हो गया? Female cobra commando, cobra commando हो गया। और दूसरा चीज़ आपको अभी करंट के साथ अगर करंट कर, कर, कनेक्ट करेंगे तो आपने ये चीज़ देखा होगा कि डीआरडीओ के द्वारा बनाया हुआ था एक एम्बुलेंस बाइक था, उसका नाम क्या था? रक्षिता, रक्षिता, जो कि सीआरपीएफ को सौंप दिया गया, ठीक है। तो this was all about CRPF. The next one is recently which state high court has approved transgender entry in NCC. NCC में ट्रांसजेंडर एंट्री कौन सा स्टेट ने अलाउड कर दिया है? ये है answer is option A also, ठीक है। तो अभी इसके ऊपर थोड़ा सा चर्चा करते हैं, क्या है इसका विषय वस्तु। तो एक लड़की केरला के है जो कि परसुइंग इन इंटर ग्रेजुएशन, उनका नाम क्या है? हिना हनीफा। हिना हनीफा। तो उन्होंने क्या किया, एनसीसी एंट्री के लिए वो एनसीसी में एक she want to got a place in get a place in entity, so वो एनसीसी में पार्टिसिपेट किए थे। तो उनको वही ऑप्शन नहीं मिला, ना कि उनको ये अलाउड किया गया है कि यू, यू विल बी मतलब वो अपॉइंटमेंट के लिए, तो उनको कोई भी कंडीशन नहीं था। उसलिए वो क्या किया गया उनका कॉलेज में उनको मना कर दिए गए थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, बट सुप्रीम कोर्ट का आदेश क्या है, सुप्रीम कोर्ट का 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने पास किया था अंडर एनसीसी सेक्शन 6। उसमें क्या था, मेल था एंड फीमेल था, एंड आल्सो उसमें ये भी ट्रांसजेंडर भी हमारा दिया गया था, ठीक है। तो हमारा ट्रांसजेंडर केरला कौन था, हिना जो हनीफा है, उन्होंने ये चीज़, तो third gender also approved by Supreme Court. ये क्या है, थर्ड जेंडर जो है ट्रांसजेंडर है, तो उसको भी अप्रूव किया गया था बाय सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर 2014, ठीक है। लेकिन अभी क्या हुआ, स्टेट हाई कोर्ट ने इसके ऊपर जांच करने के लिए, ठीक है, तो उनके लिए एक सीट किया गया, ऑलरेडी बुकड हो गया है, ठीक है। किसके लिए एक सीट बुक हो गया, हिना हनीफा के ऊपर। तो उनको क्या है, अभी तो सीट मिलेगा ही मिलेगा, बट ये चीज़ को कंफर्म करने के लिए और इसके ऊपर मतलब एक सही स्टेटमेंट निकालने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, इस चीज़ को अभी स्टे में रखा है। Okay, the next one is, तो अभी ट्रांसजेंडर के ऊपर ऐसे भी बहुत सारे हमारा स्कीम्स और वो सब निकालते हैं, तो वो क्या है देख लेते हैं। केरला हो गया transgender entry in NCC. Telangana, Assam क्या हो गया, Assam civil service, civil service में अलाउ करने वाला first test in first state in India. Uttar Pradesh को क्या हो गया, university, first transgender university in Uttar Pradesh. Okay, the next one is who become the world's number one player to score the most goals in the history of football.
फुटबॉल में सबसे ज़्यादा गोल करने वाला दुनिया का सबसे पहला खिलाड़ी कौन बन गए? ठीक है, ये चीज़ है दोस्तों। मेरे को ये चीज़ पता है कि आपको ये चारों ऑप्शन से कौन सा पता है कि नहीं पता नहीं मुझे, लेकिन मुझे ये तो पता है कि सी रोनाल्डो, जो कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ठीक है, उनके बारे में ऑल ओवर द वर्ल्ड सबको पता है। तो इसका रिकॉर्ड अभी क्या है, seven seven zero, seven seven zero करने वाले पहला खिलाड़ी बन गए किसका, फुटबॉल का। और फुटबॉल में अभी रिकॉर्ड किसका था, किसका पहले, इससे पहले, इससे पहले रिकॉर्ड था कि पहले का कितना था, उनका रिकॉर्ड को इन तोड़ दिया ना, तो उनका रिकॉर्ड था सेवन सिक्स सेवन। ओके, तो इन्होंने तीन गोल करके सेवन सेवन जीरो गोल्स कर दिया है, ठीक है। तो अभी देखते हैं फुटबॉल के खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो कहाँ से आते हैं, ये आते हैं पुर्तगाल। पुर्तगाल, पुर्तगाल कहाँ है, यूरोप में, ठीक है, पुर्तगाल है। और इसका लिस्बन हो गया इसका कैपिटल। ओके, और Neymar, Lionel Messi, they are also the good players and famous players ये उन लोग भी, ठीक है। तो अभी क्रिस्टियानो रोनाल्डो बन गया। और क्रिस्टियानो रोनाल्डो के उससे पहले क्या था, क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो पहला प्लेयर है जो कि one twenty five million followers Instagram में अर्जन करने वाला पहला खिलाड़ी थे। Okay, the next one is which country has signed the ISA under the revised ISA framework agreement in March 21? ISA क्या होता है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है। ये क्या है, कोप ट्वेंटी सिक्स, कोप ट्वेंटी वन है, सॉरी कोप ट्वेंटी वन के दौरान इंडिया और फ्रांस मिलके ये क्या किए थे, इनिशिएटिव हुए थे। किसके ऊपर ये इनिशिएटिव हुए थे, इंडिया प्लस फ्रांस, ये दोनों स्टेट वो कंट्रीज इनिशिएटिव हुए थे हमारा आईएसए के ऊपर, ठीक है। तो आईएसए का मत वो क्या है, इसका एक्चुअल थीम, इसका थीम ये है कि to enhance solar technology and spread over the world, क्योंकि जो हमारा विश्व क्रांति और मकर क्रांति के ऊपर जो भी कंट्री आते हैं उनको प्रोवाइड करना है। और दूसरा चीज़ है जो हमारा एनर्जी वेस्टेज होता है, तो फ्यूल एंड फॉसिल्स हमारा जो रिड्यूस हो रहा है day to day, day by day हमारा जो भी रिड्यूस हो रहा है on the from the surface of earth, उस चीज़ को हम कवर करेंगे फर्स्ट। दूसरा चीज़ जो क्लाइमेट चेंज किसके लिए होता है, पॉल्यूशन, पॉल्यूशन को हम कैसे रोक लगाएंगे, तो we have to focus on renewable energy. So इसका मेन मतलब है ये, ठीक है, आईएसए का। तो उसलिए इन्होंने क्या किया है, इंडिया और फ्रांस ने इसके ऊपर इनिशिएटिव हुए थे। Okay, so the international organisation ये एक है, हेडक्वार्टर हमारा इंटरनेशनल है पहला जो कि इंडिया में, वो भी हरियाणा में है, गुरुग्राम में, ठीक है। मतलब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन अगर कोई इंडिया में है तो वो ये है आईएसए का। ओके, तो अब उसके बाद type of renewable energy and to reduce pollution, इसका मेन फंक्शन है। ओके, The next one is recently which country's president John Magufuli died at the age of 61. President John Magufuli died at the age of 61. वो किसके थे? वो थे तंजानिया के। ओके, तंजानिया के प्रेसिडेंट कौन है? तंजानिया के प्रेसिडेंट थे जॉन मागुफुली। उन्होंने 61 एज में मतलब देहांत हो चुके हैं। देखते हैं क्या है वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिवर, ये सब मैं इसके ऊपर डिस्कशन करूंगा। पहले तंजानिया के बारे में देखते हैं। ये हो गया तंजानिया। तंजानिया का कैपिटल क्या है? तंजानिया का कैपिटल है, और सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये बता देता हूँ मैं, हमारा जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवर है जो कि नील, वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट रिवर नील है, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट होता है? ये होता है विक्टोरिया लेक, जहाँ पे तंजानिया में है वो विक्टोरिया लेक तंजानिया से शुरू होता है, जहाँ के ख़त्म कहाँ होता है? ये मेडिटेरियन सी, ठीक है दोस्त, मेडिटेरियन सी में ख़त्म होता है, ठीक है। ये हो गया सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, क्योंकि वर्ल्ड का लार्जेस्ट हो गया ना, तो वो होता है शुरू तंजानिया, वो है विक्टोरिया लेक, विक्टोरिया लेक से शुरू होकर ख़त्म होता है मेडिटेरियन सी में। Okay, the next one is these are the हमारा जो ये इथोपिया ये सब था वो सब उसके नेबरिंग कंट्रीज है। Okay, recently when was global recycling day celebrated? Global recycling day celebrated on 18 March. Okay, इसका क्या है, 18 मार्च को हम ग्लोबल रिसेंट हमको फ्रॉम द क्वेश्चन ये पता चल जाता है कि रिसाइकलिंग मीनिंग क्या है। Recycling meaning something which can be used further. अगर कोई चीज़ है उसको अगर फर्दर मोर हम यूज कर चुके हैं after any scientific methods using, तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, रिसाइकलिंग। तो हम आप आजकल कोई भी प्लास्टिक और चीज़ खरीदते हैं ना, उसको देखना ये साइन पक्का मिलेगा आपको, ये, उसके बाद ये, उसके बाद फिर ये, तो ये क्या है, उसके अंदर ही लिखा भी रहता है सही सही नहीं इधर उस बिलो द साइन देखना उसमें रिसाइकलिंग लिखा हुआ क्या है ये। अगर हम कोई चीज़ को यूज़ करके फिर दोबारा उस चीज़ को यूज़ करते, मतलब साफ सफाई करके फ्रॉम कंपनी आता है वो चीज़, लेकिन उस चीज़ को गवर्नमेंट की तरफ से रिसाइकलिंग के नाम पे एक स्टाम्प मारा जाता है कि इस चीज़ को आप वेस्ट मत करो, इस चीज़ को इसे मतलब फेंक दो या कहीं पे जमा कर दो ताकि फिर दोबारा वो रिसाइकलिंग हो सकता है। इसमें क्या होता है, अगर हम कोई चीज़ को यूज़ कर लिया उसको फेंक दिया, फिर दोबारा नया चीज़ बनाया फिर फेंक दिया, इसका मतलब the number of damage item और wastage item will be increase day to day. पहला चीज़। दूसरा चीज़ है, हम जो इन्वेस्ट कर रहे और जो एक्सपोर्ट या जो भी कर रहे बाहर, तो वो चीज़ क्या होता है उसका भी अमाउंट इंक्रीज हो रहा है। तो उस चीज़ को अगर हम रिसाइकलिंग करेंगे तो उस चीज़ में अगर कुछ जस्ट ए लिटिल अमाउंट उसमें यूज़ होता है, नहीं इधर वो जैसे था ऐसे ही है, तो उस चीज़ को हमारा क्या होता है इन्वेस्टमेंट कम भी होता है। दूसरा चीज़ सबसे मेन चीज़ होता है पॉल्यूशन, ठीक है दोस्त, पॉल्यूशन होता है सबसे मेन चीज़, पॉल्यूशन कम होता है क्योंकि उस चीज़ को फेंकने से हम आग लगाते कहीं पे या हम मिट्टी में डालते तो वो भी हो गया, फर्टिलिटी हमारा कम हो जाता है। ये होता है सबसे मेन, ठीक है। टूवर्ड्स Those things further by recycling. तो ये क्या करता है, अभी 700 मिलियन टन कार्बन रिसाइकलिंग जो अभी जब से शुरू हुआ, ये हमारा 700 मिलियन, ठीक है, मिलियन टन कार्बन क्या होता है एनुअली जो हमारा इंक्रीज होता था फ्रॉम जो कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारा ज़्यादा होता था पॉल्यूशन के हिसाब से, वो कम हो गया, पहला चीज़। दूसरा चीज़ हमारा क्या है, सिक्स मिलियन एम्प्लॉय जो है, सिक्स मिलियन एम्प्लॉयज है वो सब रिसाइकलिंग इंडस्ट्री में एम्प्लॉयड हो चुके हैं, मतलब उधर काम कर रहे हैं सिक्स मिलियन, वो भी एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से हो गया। दूसरे सेवन हंड्रेड मिलियन वो टर्न क्या हो गया, कम भी हो गया, ठीक है। तो इस इज़ मोर इम्पोर्टेंट। तो इसका थीम क्या था इस साल का, थीम क्या था, रिसाइकलिंग हीरोज, ओके, मतलब the person who are engage in their duty. The next one is which state has celebrated the third three days Kala Namak rice festival. Kala Namak rice, ये देखना, काला नमक राइस, ये ये अनडाउटेडली सबको पता है कि उत्तर प्रदेश। लेकिन दोस्त ये याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि before few days red rice था। रेड राइस क्या था, वो रेड क्यों था, क्योंकि ये था कि iron rice due to presence of iron more. तो ये था यूएसए को और ये हो गया हमारा सिंगापुर को, ठीक है। ये इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में चल रहे, तो ये इंडिया उसलिए एक्सपोर्ट कर रहा है, उधर ये चीज़ की बहुत आवश्यकता है, ठीक है। तो ये कहाँ हमारा फेस्टिवल मना रहे, बाई सीएम योगी आदित्यनाथ, कहाँ मना रहे, सिद्धार्थनगर यूपी में। सिद्धार्थनगर में वो क्या कर रहे, इसको फेस्टिवल को सेलिब्रेट कर रहे, पहला। दूसरा चीज़ क्या है, ये सब आप देखते होंगे यूपी में एक नया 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 एक एक प्रोडक्ट निकल रहे। Why, because due to after the winning of हमारा जो सीएम योगी आदित्यनाथ है, तो उन्होंने ये चीज़ के लिए इनिशिएटिव थी कि हम यूपी ऐसे जगह में पहचान जाएंगे कि वर्ल्ड के कोने कोने में हमारे मतलब नाम में जानेंगे दुनिया की, हाँ यूपी एक ऐसे है और यूपी का कल्चर ऐसे क्यों। तो उन्होंने उसलिए एक इनिशिएटिव थे लेके वन डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। तो उन्होंने बोले थे कि हम तो हर चीज़ नहीं कर सकते, लेकिन अगर एक डिस्ट्रिक्ट में कोई भी तो एक कल्चर होता है, कोई जो कल्टीवेशन एग्रीकल्चर में आता है, तो उस चीज़ को हम बेस्ट बनाने के लिए कोशिश करेंगे, तो वो चीज़ क्या हो सकता है, हमारा देश का शान हो सकता है और हमारा मध्य ये हो सकता है। तो उसलिए इन्होंने ये प्रोग्राम बनाए थे, one district one product, okay. The world's first ever flying car is going to be developed in which states of India? ये Gujarat, answer is option D. World's first ever flying car हमारा मतलब वो तो यूएसए में भी बन चुका है पहले से, बट इन इंडिया गुजरात में ये बनेगा। गुजरात में कहाँ बनेगा ये world's first commercial flying car Gujarat में बनेगा। उसका नाम क्या है, पाल भी Liberty. Okay, PAL V Liberty is the first flying car which is developed in Gujarat. Okay, तो अभी गुजरात के ऊपर डिस्कशन, गुजरात, गुजरात का क्या है? Gandhinagar, Vijay Rupani is the chief minister of Gujarat. Okay, the next one is who has claimed the men's single title 2020 All England badminton championship. ये हो गया, क्या दिया है ये आप सब कभी भी इस चीज़ को याद रखना, मेंस हो गया। ओके, मेंस और वुमेन्स भी होता है ना, उसलिए तो मेंस में कौन है? Viktor Axelsen. Viktor Axelsen is the men's single title All India badminton championship winner है। ठीक है, इन्होंने हराया किसको? इन्होंने हराया सिरचौ तायन चेन। तायन चेन ये किस कहाँ के है? ये है ताइवानीज। ये ताइवानीज, ताइ, जो ताइवान है बगल में चाइना के और हमारे इंडिया के उस तरफ है, मतलब चाइना का वो एक पार्ट ऑफ चाइना है। तो ये है ताइवानीज, ये है सिरचौ चाइन। इन्होंने हार गए, किससे हार गए? Viktor Axelsen. विक्टर एक्सेलसन कौन सा देश के? वो डेनमार्क के, डेनमार्क के। हमारे इंडिया अब करंट को जोड़ेंगे तो हमारा डेनमार्क का एक रिलेशन है। आपने मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है what is the relationship between India and Denmark. Okay, और आपको ये चीज़ बता देता हूँ, वुमेन्स का भी हुआ था, तो who has claim the women's single title of 2020 All England badminton championship, उसका कौन है? उनका थे बैडमिंटन का कौन थे? ताइजू यिंग। ठीक है, वो कहाँ के? ये है, ये, ये भी हमारा ताइवान से है। और चेन यूफेई वर्ल्ड का जो सबसे नंबर वन प्लेयर है, season she is a Chinese player Chen Yufei from China beat from Tai Tzu Ying. ठीक है, ये है चाइना के और ये है ताइवान के। तो इसका मतलब हम ये देख लिए कि ताइवान के बहुत सारे सिंगल मतलब बैडमिंटन अच्छा खेलते हैं। हाँ ओके, तो ये हमारा हुआ कहाँ था? ये बर्मिंघम हुआ था कहाँ? इंग्लैंड में। Okay, the next one is the last question is Pakistan K R L stadium has been renamed after which cricketer. ये इज, ये क्वेश्चन का आंसर ये हो गया, आंसर इज ऑप्शन बी, ये हो गया शोएब अख्तर। शोएब अख्तर कौन थे? शोएब अख्तर थे फॉर्मर मतलब वो पुराने खिलाड़ी, फास्ट बॉलर थे, जो कि बहुत रिकॉर्ड भी बनाए थे, बहुत बार हैट्रिक विकेट्स, और इतना फास्ट बॉलर उस टाइम में थे तो कि उनका कॉम्पिटिटर्स भी कोई नहीं था, थे ब्रेट ली वगैरह, फिर भी he was one of the most powerful bowler the time. ठीक है, तो ये है क्या पाकिस्तान के आर मतलब Pakistan Rawalpindi stadium. Okay, cricket Rawalpindi stadium has been renamed after the cricketer Shoaib Akhtar. तो उसको अभी जैसे हमारे इंडिया में क्या था, हमारे इंडिया में अभी जैसे नरेंद्र मोदी स्टेडियम हो गया, तो ऐसे ही वो स्टेडियम क्या हो गया, Shoaib Akhtar stadium. Okay, these are all 10 questions.
These are all 12 questions guys. So I think I dis-, discussed very well. So please see the video further once more. और इसके अगर कुछ अच्छा सा पॉइंट्स लगता है तो इस पॉइंट्स को नोट भी करना ताकि आपके कोई भी एग्जाम के लिए वो एक नोट पॉइंट बन सके, ताकि उस चीज़ को आप देखते देखते याद हो जाएगा, ठीक है। और ये चीज़ को अच्छे से देखना और पढ़ाई जारी रखना है। और इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना और अपने स्टडी फ्रेंड्स जो भी है अपने स्टडी फ्रेंड्स को सब्सक्राइब करना है, सॉरी अपने स्टडी फ्रेंड्स को शेयर करना और आप सब्सक्राइब करना ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है तो आपको जल्द से जल्द एज सुन एज पॉसिबल आपके पास पहुंच सके। ओके, तो like share and subscribe my video, subscribe my channel to get new notifications and अपना स्टडी को कैरी रखना है ताकि देखो मैं पहले से ही बोला था कि स्टूडेंट्स लाइफ में बहुत बोलते हैं, पापा मम्मी भी बोलेंगे, फ्रेंड्स बोलेंगे, लेकिन आफ्टर गेटिंग ए जॉब सब आके मिलेंगे, यार you are my best friend, you are my best son. Okay, so left that, वो सब मिसकंसेप्शन छोड़ देना और अपने स्टडी के ऊपर फोकस करना। Okay, so thank you for seeing my video.